Navratri के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा अर्चना का महत्व है। देवी चंद्रघंटा के सिर पर घंटे के आकार का अर्धचंद्र नजर आता है। यही वजह है कि माता के भक्त उन्हें चंद्रघंटा कहकर बुलाते हैं। देवी चंद्रघंटा का वाहन सिंह है। माँ की दस भुजाएं, तीन आंखें, आठ हाथों में खड़ग, बाण आदि अस्त्र शस्त्र हैं। इसके अलावा देवी माँ अपने दो हाथों से अपने भक्तों को आशीष दे रही हैं। विशेष पूजा अर्चना करने से मां चंद्रघंटा बेहद प्रसन्न होती हैं और भय पर विजय पाने का आशीर्वाद देती हैं। मां चंद्रघंटा की मुद्रा युद्ध मुद्रा है। शास्त्रों के अनुसार मां चंद्रघंटा का संबंध मंगल ग्रह से माना जाता है। इसलिए यदि आपके मन में किसी भी तरह का कोई भय बना रहता है तो आप मां दुर्गा के तीसरे स्वरूप चंद्रघंटा का पूजन करें। इससे भय से मुक्ति और अपार साहस प्राप्त होता है। माँ की पूजा करते समय उन्हें लाल फूल अर्पित करें। इसके साथ माँ को लाल सेब और गुड़ भी चढ़ाएं। शत्रुओं पर विजय पाने के लिए माँ की पूजा करते समय घंटा बजाकर उनकी पूजा करें। माँ चंद्रघंटा की पूजा के बाद प्रसाद में गाय के दूध से बने व्यंजनों का प्रयोग करें। यदि आप ये प्रसाद चढ़ाने में असमर्थ हैं तो आप माँ को लाल सेब और गुड़ का भोग लगा सकते हैं। maa chandraghanta की पूजा करने से मन के साथ घर में भी शांति आती है और व्यक्ति के परिवार का कल्याण होता है। Navratri के व्रत में नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। Navratri के नौ दिनों तक पूरी श्रद्धा भक्ति से माँ की पूजा करें। Navratri के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए। व्रती दिन के समय फल और दूध का सेवन कर सकता है। शाम के समय माँ की आरती कर परिवार के लोगों को प्रसाद बांटकर खुद भी प्रसाद ग्रहण करें। Navratri के व्रत में भोजन के रूप में सिर्फ फलाहार ग्रहण करें। अष्टमी या नवमी के दिन नौ कन्याओं को भोजन करवाकर उन्हें उपहार और दक्षिणा दें। अगर संभव हो तो हवन के साथ नवमी के दिन व्रत का पारण करें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.